हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का E-Learning With Durgesh में। हिंदी की इस महत्वपूर्ण प्रैक्टिस सेट में मैं मुकेश आप सभी का स्वागत करता हूँ। फ्रेंड, यह क्लास आप सभी की सभी आगामी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से बनाया गया है। यह प्रैक्टिस सेट जो भी साथी ले रहे हैं उन सभी की आगामी सभी भर्ती परीक्षाओं की दृष्टिकोण में यदि हिंदी आपका सब्जेक्ट है तो उन सभी परीक्षाओं के लिए बेहद महत्वपूर्ण फ्रेंड, इसलिए आप लोग स्वयं जुड़ेंगे और वीडियो को सभी साथियों तक शेयर करेंगे क्योंकि यह क्लास आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण होने वाले है। चलिए फ्रेंड, क्लास प्रारंभ करते हैं। पहला क्वेश्चन है, इनमें से किस वर्ण को अर्ध स्वर्ण की संज्ञा की जाती है? पहला क्वेश्चन वर्णमाला से है। सभी साथी जुड़िएगा और प्रत्येक क्वेश्चन के लिए अपने अपने आंसर कमेंट सेक्शन में टाइप करके बताएंगे कौन से प्रश्न का सही विकल्प क्या होगा। जितने क्वेश्चन आप लोग सही अटेम्प्ट करेंगे उतना कॉन्फिडेंस आपका बढ़ेगा और जहां गलती होती है वह भी आप देख सकते हैं क्या आपको कमी है, क्या आपको सुधार करना है। ये सारी बातें इस क्लास से आपको मिलने वाली है, फायदा होने वाला है। तो निश्चित तौर पर जुड़िएगा और वीडियो को सभी साथियों को शेयर करिएगा। चलिए बात करते हैं पहले क्वेश्चन की, इनमें से किस वर्ण को अर्धस्वर कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार सीधे तौर से पूछ लिया गया आपसे, इसलिए सभी साथी इस क्वेश्चन के लिए आंसर कमेंट करके बताएंगे इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है। अर्धस्वर की संज्ञा किसे दी जाती है? तो आप सभी को पता है कि यह और वह, जी हाँ, यह और वह दो ऐसे वर्ण हैं जिनको हम अर्धस्वर की संज्ञा देते हैं, इसलिए विकल्प नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। जिन्होंने ऑप्शन नंबर ए कमेंट किया उन सारे साथियों के जवाब बिल्कुल सही है, ए is the right answer. आगे, इनमें से कौन सा अविकारी शब्द है? निम्नलिखित में से कौन सा अविकारी शब्द है? क्यों, परंतु, फिर भी, उक्त सभी। बताइए फ्रेंड, कौन सा अविकारी शब्द है या कह सकते हैं अव्यय शब्द है, मतलब जिनको तोड़ने पर एक अर्थ न निकले वो आपका अविकारी शब्दों के अंतर्गत रखे जाते हैं। विकारी शब्दों में हम संज्ञा सर्वनाम को जगह देते हैं। अविकारी का एक सब सीधा सा एक समझने वाला जो एग्जाम्पल होता है वो अव्यय होता है। तो अविकारी शब्दों को आप अव्यय कह सकते हैं। अव्यय मतलब जिनको, जिनका खंड न किया जा सके, मतलब खंड करने में कोई अर्थ न हो, आपके अविकारी शब्द हो जाएंगे। तो आपका आंसर कमेंट करके बताना इनमें से कौन सा आपका अव्यय है। तो देखिए, आप क्यों को तोड़ेंगे तो इसका कोई भी उपयुक्त अर्थ नहीं गिरेगा, परंतु का भी वही हाल है, फिर भी का भी वही हाल है, मतलब ये तीनों अव्यय शब्द हैं, इसलिए इसका विकल्प नंबर डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। उपयुक्त सभी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर सारे जो हैं वो अव्यय हैं, अविकारी हैं, इसलिए विकल्प नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। अगला कह रहे हैं, इनमें से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? पहचान, सजावट, आय या उपयुक्त सभी। बताइए फ्रेंड, कौन सा स्त्रीलिंग है? ठीक है, उसकी पहचान की जा सकती है, उसकी पहचान की जा सकती है। देखिए हमने प्रयोग किया, उसकी का मतलब क्या हो जाएगा यहाँ पर स्त्रीलिंग है। सजावट, घर की सजावट अच्छी है, घर की सजावट अच्छी है, विशेषण आया अच्छी, ठीक, ये भी स्त्रीलिंग है। उसकी आय कितनी है, उसकी आय कितनी है, मतलब ये तीनों सेंटेंस का जो हमने वाक्य प्रयोग किया, विशेषण को चेक किया, तो हमें पता चला कि सजावट, पहचान और आय, ये तीनों सारे आपके जो हैं ये स्त्रीलिंग हैं। इसका जो सही, सही जवाब हो जाएगा विकल्प नंबर डी हो जाएगा, उपयुक्त सभी इज द राइट आंसर। आगे, निम्नलिखित में से विशेषण शब्द की पहचान करनी है। चर्चा है, भौतिक है, औरत है और वेद है। बताना है निम्नलिखित कौन सा विशेषण है। आपके सामने चार विकल्प हैं, जल्दी से कमेंट सेक्शन में जाइएगा, आप अपने आंसर कमेंट करके बताइए क्या है, चर्चा है कि भौतिक है या औरत है या वेद है। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है फ्रेंड, आसानी से आप सभी लोग आंसर कमेंट कर सकते हैं। बहुत बढ़िया, जी हाँ, जैसे आपने देखा होगा बहुत सारे आपने गद्यांशों पद्यांशों में पढ़ा भी होगा कि जो ये संसार है भौतिकवादी है, तो भौतिक जो शब्द हम प्रयोग करते हैं यह है ज़्यादातर विशेषण के रूप में प्रयोग करते हैं, इसलिए विकल्प नंबर बीस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। बी कमेंट करने वाले साथियों के जवाब सही हैं, जिन्होंने बी कमेंट किया उन सारे साथियों के जवाब सही हैं। बाकी वाले साथी थोड़ा सा ध्यान देंगे क्वेश्चन को, एक से दो बार प्रश्न को पढ़ेंगे फ्रेंड, उसके बाद आंसर कमेंट करेंगे, फिर आपका जवाब सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, चलिए थोड़ा सा एक मिनट, चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। इसको थोड़ा सा कौन सा है, चलिए फ्रेंड आते हैं वापस। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पूछा जा रहा है तट टीका, ठीक है, तट धन टीका, तट टीका में किस संधि का प्रयोग है? तत् धन टीका बराबर तट टीका में किस संधि का प्रयोग हुआ है? झल का है, स्तुत का है, शिष्ट का है, या इनमें से कोई नहीं। ये व्यंजन संधि की बात तो हो रही, लेकिन व्यंजन संधि के भेद के हिसाब से बताना है कौन सी संधि का प्रयोग हुआ है फ्रेंड। तो तट धन टीका बराबर टट्टिका है, मतलब प्रत्येक वर्ण देखिए क्या है, त और ट मिलकर क्या हो गया है, ट बन गया है यहाँ पर, मतलब यहाँ पर जो संधि प्रयुक्त हुई फ्रेंड वह स्तुष्ट संधि प्रयुक्त हुई है। विकल्प नंबर बीस राइट आंसर, बीस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। आगे निम्नलिखित में से कौन सी कृति धर्मवीर भारती की? जी हाँ फ्रेंड, कौन सी रचना धर्मवीर भारती की है? कनुप्रिया है, कनुप्रिया है, कदलीवन है, सन्नाटा है, मंजरी है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड, धर्मवीर भारती आपके परीक्षा के लिए बेहद महत्वपूर्ण है क्योंकि इनकी रचनाएं काफ़ी बार परीक्षा में सीधे तौर से पूछी गई हैं। एक दो रचनाएं हैं इनकी याद रखिएगा, सूरज का सातवां घोड़ा, ठेले पर हिमालय, कनुप्रिया और उसके बाद ये सारी रचनाएं हैं जो ज़्यादातर परीक्षा में पूछी गई हैं, तो याद रखेंगे आप सभी लोग। यहाँ पर एक कनुप्रिया है, ये धर्मवीर भारती की रचना याद रखिएगा। इसके अतिरिक्त ठेले पर हिमालय और सूरज का सातवां घोड़ा, ये आप याद रख सकते हैं, ये भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो Kanupriya is the right answer. Kanupriya जो ऑप्शन कमेंट कर रहे हैं उनके सभी साथियों के जवाब बिल्कुल सही हैं। आगे ट वर्ण का उच्चारण स्थान क्या है? ट वर्ण का उच्चारण स्थान क्या है? तो ऋतु नाम मूर्धा, मतलब ट वर्ण का जो उच्चारण स्थान होता है फ्रेंड वह मूर्धा से होता है, इसलिए विकल्प नंबर इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है फ्रेंड। ध्यान से प्रश्न को पढ़ेंगे, उसके बाद कमेंट सेक्शन में जाकर अपने आंसर कमेंट करेंगे और जो भी साथी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन को जरूर प्रेस करेंगे, जिससे आगामी सारे वीडियो के नोटिफिकेशन उन्हें आज ईजिली मिल पाए। आगे बात करेंगे, अगले क्वेश्चन तरफ, अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है यशोदा का संधि विच्छेद है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड, इसको वी आई वाले क्वेश्चन में रखेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यशधन उदा, यशधन दा, यश प्लस दो, यश प्लस सोदा और यशो प्लस दा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड, काफ़ी बार पूछा गया है, very important question friend. Yashoda का संधि विच्छेद बहुत बार आपसे पूछा गया है, इसलिए आंसर कमेंट कर बताइए इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है। बहुत ही मजेदार क्वेश्चन है, निश्चित तौर पर मैं देख पा रहा हूँ काफ़ी सारे साथी गलत आंसर कमेंट कर रहे हैं। जी हाँ, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। जी हाँ, जिन्होंने ऑप्शन नंबर बी कमेंट किया है उन सारे साथियों के जवाब बिल्कुल सही हैं। यशोधन दा इज द राइट आंसर. काफ़ी सारे साथी सीधे सीधे कन्फ्यूज किए, यशोदा मतलब ये गुण संधि है, एक मात्रा मतलब गुण संधि, जो सिंपली पहचान हम जानते हैं कि एक मात्रा का मतलब गुण संधि और दो मात्रा का मतलब वृद्धि संधि, तो उस हिसाब से ये गलत हो जाएगा। इसमें यशोधन दा ये थोड़ा सा अपवाद टाइप का एक क्वेश्चन है, इसलिए अक्सर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। और ऐसे ही प्रश्न अगर आयोग थोड़ी सी कठिनाई का स्तर बढ़ाता है तो ऐसे ही प्रश्नों को रखता है, इसलिए विकल्प नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, व्याकरण की दृष्टि से अशुद्ध शब्द की पहचान करनी है। गृहित, ग्रहित, त्योहार, अनुग्रह, कौन सा यहाँ पर अशुद्ध शब्द है? देखिए आप सभी देखिए ध्यान से, आप सभी के इसके आंसर आने प्रारंभ। बहुत बढ़िया, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, आंसर आने पर अशुद्ध शब्द आपको बताना है। देखिए गृहित कोई शब्द नहीं होता है, यह बिल्कुल सही है। गृहित है, त्योहार है, अनुग्रह, ये सारे बिल्कुल शुद्ध शब्द हैं। A is the right answer, A इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है क्योंकि यह अशुद्ध शब्द है। आगे, परीक्षा भवन में कौन सा समास है? परीक्षा भवन में कौन सा समास है? परीक्षा भवन में कौन सा समास है? चलिए, परीक्षा भवन में कौन सा समास है फ्रेंड? कर्म है, कर्ण तत्पुरुष है, संप्रदान है या संबंध है? परीक्षा भवन, ध्यान से पढ़िएगा, आंसर ऑटोमेटिक आप लोग बिल्कुल सही कमेंट करेंगे। परीक्षा के लिए भवन, परीक्षा भवन अर्थात परीक्षा के लिए भवन, तो के लिए जो चिन्ह है फ्रेंड वह संप्रदान तत्पुरुष का, इसलिए विकल्प नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही हो जाएगा। परीक्षा भवन मतलब परीक्षा के लिए भवन, विकल्प number C the right answer, C इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। उपार्जन में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ गया? उ, उपा, उप या उपार। बताइए फ्रेंड, उपार्जन में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? तो फ्रेंड उपार्जन में उपधन अर्जन, यदि उपार्जन को तोड़ा जाएगा फ्रेंड तो उपधन अर्जन से मिलकर बना उपार्जन, अर्थात उप उपसर्ग का प्रयोग हुआ, इसलिए विकल्प नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, चलिए, ऐतिहासिक में किस प्रत्यय का प्रयुक्त हुआ है? इक है, क है, सिक है या आसिक है? ऐतिहासिक, जी हाँ फ्रेंड सिंपल क्वेश्चन है, आई होप काफ़ी सारे साथी इसके लिए बिल्कुल सही आंसर कमेंट करेंगे क्योंकि वो है सिंपल क्वेश्चन है। ऐतिहासिक में आप सभी को पता है एक प्रत्यय जुड़ा हुआ है, इसलिए विकल्प नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। मजदूर किस भाषा का शब्द है? तुर्की है, फारसी है, पुर्तगाली है, चीनी है। तो मजदूर किस भाषा क्वेश्चन फ्रेंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछे जा सकते हैं आपसे, देश विशेष का रिलेटेड क्वेश्चन है। बताइएगा मजदूर किस भाषा का शब्द है? तो याद रखेंगे फ्रेंड, जिन साथियों को इसके जवाब पता है बहुत बढ़िया है, जिनको नहीं पता है वो जरूर नोट डाउन कर लेंगे कि मजदूर जो है वो फारसी भाषा का शब्द है, विकल्प number B the right answer. B इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही जवाब है, मजदूर फारसी भाषा का शब्द है। आगे, निम्नलिखित में से पुल्लिंग शब्द को छांटना है, वायु, सूत, जलन, अदालत। आप लोग बताएंगे इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा, कौन सा पुल्लिंग है यहाँ पर? जी हाँ, कौन सा पुल्लिंग है? फटाफट आंसर कमेंट करेंगे कि बताएंगे इसका सही जवाब क्या है। जी हाँ, देखिए सूत यहाँ पर फ्रेंड क्या है, पुल्लिंग है। बाकी सारे वायु, जलन, अदालत ये सारे आपकी स्त्रीलिंग है, इसलिए विकल्प नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे फ्रेंड अगले क्वेश्चन की तरफ। मोहन ने सोहन को मिठाई दी, मोहन ने सोहन को मिठाई दी, इस वाक्य में कारक है, संप्रदान है, अपादान है, संबंध है या अधिकरण है। तो फ्रेंड याद रखेंगे, जहाँ पर किसी वस्तु को किसी व्यक्ति को देने की बात कही जाती है वहाँ पर संप्रदान कारक होता है, इसलिए विकल्प नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। मोहन ने सोहन को मिठाई दी, अर्थात मिठाई देने की बात हो रही है, तो जहाँ पर देने की बात होती है फ्रेंड वहाँ पर संप्रदान कारक होता है, इसलिए विकल्प number A the right answer. पर्या पर्यायवाची की दृष्टि का कौन सा जोड़ा गलत है? पर्यायवाची की दृष्टि से कौन सा जोड़ा गलत है? अधर, रद रजपूत, ओठ, राधा, राधिका, ब्रजरानी, मित्र, दुश्मन, धोखेबाज, पत्ता, वर्ण और किसलय, वर्ण और किसलय। बताइए कौन सा जो जोड़ा है वहाँ पर बेमेल है, उसी का चयन आपको करना है। आंसर कमेंट करके बताएंगे फ्रेंड कौन सा यहाँ पर बेमेल जोड़ा है, उसी को आपका चयन करके बताना है, बाकी सारे सही हैं। देखिए अधर जो होता है रजपूत और ओठ दोनों बिल्कुल सही हैं, राधिका, राधिका ब्रजरानी बिल्कुल सही है, पत्ता का वर्ण और किसलय बिल्कुल सही है। यहाँ पर मित्र का दुश्मन और धोखेबाज यह बिल्कुल गलत है, यहाँ पर यह अपोजिट कह सकते हैं दे दिया गया है, यह पर्यायवाची सही का सही मेल नहीं है, इसलिए विकल्प नंबर सी इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। अर्पित का विलोम होगा फ्रेंड, आगे क्वेश्चन पूछा जा रहा है, अर्पित का विलोम शब्द है, अर्पण है, अनर्पित है, समर्पण है या त्याग है। तो अर्पित का विलोम पूछा जा रहा है, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है फ्रेंड, अर्पित का जो विलोम होता है वो अनर्पित होता है, इसलिए विकल्प number B the right answer. अर्पित का विलोम फ्रेंड अनर्पित होता है। सौरसेनी अपभ्रंश किसका विकार है, किसका विकास हुआ है? बिहारी का, पूर्वी हिंदी का, पश्चिमी हिंदी का, इनमें से कोई नहीं। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड, काफ़ी बार पूछा गया है, तो आप सभी को याद रखना चाहिए। पिछले पिछले सेट में भी हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व कर चुके हैं। शौरसेनी जो अपभ्रंश है फ्रेंड वह पश्चिमी हिंदी का विकास के कारक माना जाता है, इसलिए विकल्प नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ेंगे, तद्भव तत्सम का कौन सा जोड़ा गलत है, वही हमको चयन करके बताना है, कौन सा जोड़ा गलत है। आंवला आमलक, ग्वाल गोपाल, कार्तिक कार्तिक, तीर्थ यात्रा। तो बिल्कुल सीधा दिख रहा है प्रश्न, इसमें कुछ भी नहीं है। आंवला आमलक बिल्कुल सही बात है, गोपाल ग्वाल बिल्कुल सही है, कार्तिक कार्तिक, देखिए तीर्थ का यहाँ पर यात्रा नहीं होगा फ्रेंड, बल्कि तीर्थ जो है वह उर्तनी सही नहीं लिखा है, यहाँ पर तीर्थ इस तरीके से लिखा जाएगा। तो यहाँ पर डी वाला जो ऑप्शन है हमारा फ्रेंड वही बिल्कुल सही है, यह गलत जोड़ा है, बाकी तीनों बिल्कुल सही हैं। रात्रि के मध्य के समय को क्या कहते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रेंड, रात्रि के मध्य के समय को निशीथ की संज्ञा दी जाती है। विकल्प number A the right answer, रात्रि के मध्य के समय को निशीथ की संज्ञा दी जाती है। और तीसरे पहर को त्रियामा कहा जाता है फ्रेंड, रात्रि के तीसरे पहर को त्रियामा कहा जाता है। और साय और शाम और रात्रि के बीच का जो समय होता है गोधूल बेला कहा जाता है। विकल्प नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। वर्ण का अर्थ है अक्षर भी है, रूप भी है और उसके साथ साथ वैश्य भी है, इसलिए विकल्प नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। वर्ण के तीनों अर्थ भी होते हैं, अक्षर भी होता है, रूप भी होता है, वैश्य भी होता है, और विकल्प नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन है, हे खग मृग मधुकर स्नैनी, हे खग मृग, हे खग मृग मधुकर स्नैनी, तुम देखी सीता मृगनैनी। इस चौपाई में कौन सा रस है? संयोग है, वियोग है, हास्य है या करुण है? यहाँ पे फ्रेंड माता सीता के अपहरण के बाद, माता सीता के जो है रावण द्वारा हरण के पश्चात भगवान राम के विलाप को दिखाया गया है, अर्थात यहाँ पर जो रस प्रयुक्त हुआ है वह वियोग श्रृंगार रस प्रयुक्त हुआ है, इसलिए विकल्प number B the right answer friend कि वह पक्षियों से और हिरण से कह रहे हैं, पूछ रहे हैं कि सीता, क्या आपने सीता को देखा है? तो इस प्रकार उनके वियोग को दिखाया जा रहा है, अर्थात यहाँ पर वियोग अलंकार होगा, वियोग श्रृंगार होगा। छंद की सर्वप्रथम चर्चा कहाँ हुई है? ऋग्वेद में और यजुर्वेद में, सामवेद में, अथर्ववेद में। फ्रेंड बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप सभी को पता है कि सर्वप्रथम छंद की जो चर्चा हुई है वह ऋग्वेद में है, इसलिए विकल्प नंबर ए इसका बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ेंगे, खगकुल, खगकुल कुल कुल सा बोल रहा है, रेखांकित शब्द में कौन सा अलंकार है? खग कुल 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 सा बोल रहा है, यमक है, रूपक है, श्लेष है या उपमा है? ध्यान से देखेंगे फ्रेंड, एक ही वर्ण की आवृत्ति हुई है, एक वर्ण की आवृत्ति हुई है। ऐसे आपको पता है कनक कनक ते सौ गुनी, मतलब यहाँ पर कोई भी किसी भी पद्य में जहाँ पर कोई भी शब्द एक से अधिक बार आए लेकिन उसके अर्थ क्या है, ये मतलब दो बार आए और दोनों शब्द के अर्थ अलग अलग हो, वहाँ पर यमक अलंकार होता है, और एक से अधिक बार जब आता है तो वहाँ श्लेष अलंकार होता है। कन्फ्यूजन मत रखना फ्रेंड, कोई शब्द दो बार आए अर्थ अलग अलग हो यमक अलंकार, एक से अधिक बार आए और अर्थ क्या है सबके अर्थ अलग अलग हो तो वहाँ पर क्या हुआ आपका, वहाँ पर श्लेष अलंकार होता है। दो बार आया है मतलब यमक अलंकार होता है। विकल्प number A the right answer, ठीक है। दो से अतिरिक्त आएगा तो आपका श्लेष अलंकार होता है। तुल्यता सूचक चिन्ह का प्रयोग सर्वाधिक कहाँ होता है? भूगोल में, हिंदी में, संस्कृत में या गणित में? सिंपल सा क्वेश्चन है फ्रेंड, आप सभी को पता है कि तुल्यता सूचक शब्दों का जो ज़्यादातर प्रयोग होता है वह मैथ्स में मिलता है, मतलब गणित में मिलता है। तुलना कराने की जो ज़्यादा प्रकृति होती है गणित में होती है, इसलिए विकल्प नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ेंगे, लेखक और उसकी रचना का कौन सा गलत जोड़ा है? गलत जोड़े का आपको बताना है। अमरकांत इन्हीं हथियारों से, नरेश मेहता अरण्या, कमलेश्वर विनायक, श्रीकांत वर्मा माधव। चार ऑप्शन, तीन, तीन यहाँ पर सही है, एक गलत है, गलत का चुनाव आपको करना है। चलिए देखते हैं। अमरकांत इन्हीं हथियारों से बिल्कुल सही बात है, सही इन्हीं की रचना है। आगे नरेश मेहता अरण्या, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड, ये इसको याद रखिएगा। नरेश मेहता अरण्या। कमलेश्वर जो है यह यहाँ पर विनायक के रचनाकार नहीं है, बल्कि श्रीनाथ जो श्रीकांत वर्मा है मगध, बिल्कुल सही है। तो सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है, यह जोड़ा यहाँ पर सही नहीं है। तो ये था फ्रेंड आज का आपका क्लास। आई होप आप लोगों ने क्लास को एंजॉय किया होगा। मिलेंगे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए best of luck, thank you, good bye.